Hello friends, welcome my YouTube channel. मैं sampat Singh आज आपके लिए बड़ा ही महत्व का टॉपिक लेके आया हूं, क्योंकि इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन आपको हर कोई एग्ज़ाम में मिल जाएगा। तो अच्छा टॉपिक है, तो चलो जानते हैं आज के टॉपिक के बारे में। टॉपिक हमारा है ऑक्सी एवं अनॉक्सी श्वसन में अंतर। ऑक्सी व अनॉक्सी श्वसन में अंतर, जिसको आप वायु श्वसन या अवायु श्वसन भी कह सकते हो। तो ऑक्सी श्वसन या वायु श्वसन, अनॉक्सी श्वसन या अवायु श्वसन भी आप इसको कह सकते हो, जिसको अंग्रेजी में कहा जाता है aerobic respiration या anaerobic respiration, या इसको आप कह सकते हो वायवीय श्वसन या अवायवीय श्वसन। इन दोनों में क्या अंतर है तो देखते हैं आज के इस टॉपिक में हम। तो चलो शुरू करते हैं। पहला अंतर जो निकल के आता है वो ये आता है कि जो वायवीय श्वसन होता है यानी aerobic respiration होता है यानी ऑक्सी श्वसन होता है, उसमें ऑक्सीजन का उपयोग या उपभोग होता है। ओ टू ऑक्सीजन यानी ओ टू यानी ऑक्सीजन का उपभोग या उपयोग किया जाता है। तो भोजन का यहाँ जब ऑक्सीकरण किया जाता है तो यहाँ ऑक्सीजन की अनिवार्यता होती है, इसके बिना वायवीय श्वसन नहीं होगा, यानी इसमें ओ टू यानी ऑक्सीजन का उपभोग या उपयोग किया जाता है। अवायवीय श्वसन में इसमें ओ टू यानी ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, यानी ऑक्सीजन के बिना ही श्वसन कर लेते हैं जंतु, ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है, तो उसको हम अवायवीय श्वसन कहते हैं। वायवीय श्वसन या ऑक्सी श्वसन वो सभी जीवित कोशिकाओं में होता है। किसी भी प्रकार की जो जीवित कोशिकाएं हैं उसमें आपका वायवीय श्वसन ही आपको मिलेगा। लेकिन अवायवीय श्वसन किस में मिलेगा आपको? ये कुछ शैवाल, कुछ शैवाल, कुछ जीवाणु यानी बैक्टीरिया या संग्रहित एवं अंकुरित होते हुए बीजों आदि में पाया जाता है। तो ये किस किस में मिलेगा? ये मिलेगा आपको कवकों में, कुछ कवकों की प्रजातियां, सभी में नहीं, कुछ जीवाणुओं में और संग्रहित और अंकुरित होते हुए बीजों में कौन सा श्वसन पाया जाता है? अवायवीय श्वसन पाया जाता है। अच्छी बात है, इंपॉर्टेंट बात है। तो नेक्स्ट चलते हैं, तीसरा अंतर है वो ये है कि इस श्वसन में ग्लूकोज यानी हमारा भोज्य पदार्थ के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीकरण के द्वारा लगभग कितना एटीपी अणुओं का निर्माण होता है? अड़तीस एटीपी बनते हैं। एटीपी का मतलब यह है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, कई एग्जाम में पूछी गई है, तो ध्यान रखना कि वायवीय श्वसन में ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीकरण के द्वारा अड़तीस एटीपी अणुओं का निर्माण होता है।
अवायवीय श्वसन की बात करें तो इसमें ग्लूकोज यानी सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स का जो पूर्ण ऑक्सीकरण इसमें होता नहीं है, क्योंकि यहाँ ऑक्सीजन की कमी बनी रहती है, तथा इसमें ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण नहीं होता है और केवल दो एटीपी टू एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट का निर्माण ही होता है। इंपॉर्टेंट लाइन है। इसमें अड़तीस एटीपी बनते हैं, यानी बहुत ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा यहाँ बनती है। एटीपी को ऊर्जा मुद्रा भी कहते हैं और यहाँ मात्र दो एटीपी का निर्माण होता है। नेक्स्ट अंतर की बात करें तो चौथा हमारा अंतर है वो यह है कि इस श्वसन में होने वाली जो ग्लाइकोलिसिस जो क्रिया होती है वो कोशिका द्रव्य में तथा जो क्रेब्स चक्र होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया, कोशिका का जो शक्तिग्रह होता है माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है। इसीलिए इसको कोशिका का शक्तिग्रह कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया में, क्योंकि इसके पास एटीपी जो ऊर्जा मुद्रा है उसके रूप में उसके पास एटीपी संग्रहित रहते हैं, इसीलिए ये आपका पावर हाउस है। तो यहाँ दो बात आपको ध्यान रखनी है कि श्वसन में होने वाली ग्लाइकोलिसिस या ग्लाइकोलाइसिस जो क्रिया होती है वो तो होती है कोशिका द्रव्य में, और जो क्रेब्स चक्कर होता है वो होता है आपका माइटोकॉन्ड्रिया में। बात करें अवायवीय श्वसन में तो इसमें सभी जो क्रियाएं होती है वो कोशिका द्रव्य में यानी साइटोप्लाज्म में ही संपन्न होती है, वहीं ये क्रियाएं पूरी कर ली जाती है, माइटोकॉन्ड्रिया का यहाँ कोई रोल नहीं है। नेक्स्ट अंतर बात करें पांचवा का, तो इसमें श्वसनी पदार्थ, श्वसनी पदार्थ यानी हमारा ग्लूकोज, हमारा भोज्य पदार्थ का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है। और यहाँ बात करें तो इसमें श्वसनी पदार्थ यानी ग्लूकोज का अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है, पूर्ण ऑक्सीकरण नहीं होता है। नेक्स्ट बात करें अंतिम इसका जो अंतर है वो ये है कि अंतिम उत्पाद के रूप में अगर हम देखें यहाँ वायवीय श्वसन में तो हमको मिलेगी यहाँ क्या, सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड, एच टू ओ यानी जल, और अड़तीस ए टी पी यानी बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या मिलेगी, ऊर्जा। और यहाँ बात करें तो यहाँ हमको अंतिम उत्पाद के रूप में क्या मिलेगा, अल्कोहल यानी C two H five O H. तो यहाँ अगर हम मेन बात करें तो यहाँ हमको क्या मिलता है, अंतिम उत्पाद के रूप में अल्कोहल मिलता है और इसके साथ ही कार्बनिक अम्ल मिलता है, इसके साथ ही सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है और दो ए टी पी ऊर्जा का निर्माण होता है जो बहुत ही कम मात्रा में ऊर्जा बनती है। तो यहाँ अल्कोहल के भी दो अणु बनते हैं और ऊर्जा के भी दो अणु बनते हैं। तो इस प्रकार ये हो गया हमारा क्या, ऑक्सी व अनॉक्सी श्वसन। धन्यवाद।